Hello guys, welcome to Sagar robotics. आज की इस वीडियो के अंदर हम रिमोट से बॉम्ब ब्लास्टर बनाने वाले, मतलब आप समझ चुके होंगे कि हम सेफ तरीके से रिमोट का Switch दबा के काफ़ी दूर से जो भी पटाखा है उसको फोड़ने वाले हैं। तो चलिए वीडियो के अंदर देखते हैं कि इसको हम किस प्रकार से बना सकते हैं। तो यहाँ पे इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसका बॉक्स बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने कुछ पीवीसी के शीट्स ले लिए। अगर आप बॉक्स घर पर नहीं बनाना चाहते तो आप जो मार्केट में दस रुपये का डिब्बी मिल जाता है उसका भी यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम यहाँ पे इन पीवीसी शीट को फेविक्विक से चिपका चिपका के एक बॉक्स बना लेते हैं। तो इस तरीके से मैंने एक बॉक्स टाइप का स्ट्रक्चर बना लिया है। अब इसको हम यहाँ पे सैंड पेपर से काफ़ी अच्छे से फिनिशिंग दे देते हैं क्योंकि ये लुकिंग में भी काफ़ी बढ़िया दिखना चाहिए। तो इस तरीके से मैंने इसको अच्छे से फिनिशिंग दे दिया है और अब यहाँ पे ये काफ़ी बढ़िया इसकी जो फिनिशिंग है वो हो चुकी है। और अब इसके ऊपर मैं पेंट कर देता हूँ। यहाँ पे मैं इसके ऊपर रेड पेंट कर रहा हूँ, आप जो चाहो वो पेंट कर सकते हो। जब तक हमारा पेंट सूख रहा है तब तक हम इसका सर्किट बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके का एक रिसीवर बोर्ड ले लिया, आरएफ रिसीवर बोर्ड है। इसके ऊपर कनेक्शन लिखे हुए हैं वीसीसी, ग्राउंड, एफएम, बीएम इस तरीके के। और यहाँ पे मैंने दो वायर ले ली। तो ये बोर्ड आपको जो पुरानी रिमोट कंट्रोल टॉय कार होती है उसके अंदर काफ़ी इजीली मिल जाएगा, उसका ही यूज़ आप यहाँ पे कर लेना। और यहाँ पे जो वीसीसी की वायर है उसके बीच में हमें एक Switch लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं इस तरीके का एक Switch ले रहा हूँ यहाँ पे, जो कि एक बार दबाने पे ऑन होता है और फिर से दबाने पे ऑफ हो जाता है। तो इस तरीके के Switch को आपको यहाँ पे अटैच कर देना है। और यहाँ पे मैंने दो वायरें ले ली, तो यहाँ पे बीएम और एफएम लिखा हुआ आपको मिल रहा होगा। तो बेसिकली ये जो दो वायरें हैं ये मोटर के साथ अटैच होती है उस कार के अंदर, लेकिन हमें वहाँ पे लगाना है रिले। तो यहाँ पे मैंने एक फाइव वोल्ट का रिले ले लिया और इसके ऊपर जहाँ पे कॉइल दिखाया हुआ है वहाँ पे आपको इसके कनेक्शन कर देने हैं, जहाँ पे मोटर कनेक्ट थी वहाँ पे। और इस तरीके से एक वायर लगा लेना है बीच में और उसको सीधा कनेक्ट कर देना है आपको जहाँ पे जीएनडी लिखा हुआ है ग्राउंड वाला उसके साथ। तो उसके बाद आपको और दो वायरें ले लेनी है और इन दोनों वायरों को आपको यहाँ पे एक जो आपको पॉइंट दिख रहा है एनओ इसके साथ अटैच कर देना है यहाँ पे, और दूसरा जो पॉइंट है पॉजिटिव वाला उसको सीधा वीसीसी के साथ कनेक्ट कर देना है। और एक इस तरीके का 12 वोल्ट का जैक ले लिया, उसको लगा दिया। और यहाँ पे एक 18650 बैटरी ले ली। तो यहाँ पे हमें पॉजिटिव सोल्डर करना है जो Switch के साथ है, तो ये पॉजिटिव टर्मिनल और यहाँ पे निगेटिव टर्मिनल। इस तरीके से हमारा जो सर्किट है वो फिलहाल कंप्लीट हो चुका है, बस इसके अंदर कमी है तो इंडिकेटर एलईडी की। तो यहाँ पे मैंने एक एलईडी के साथ 330 ओम का रजिस्टर लगा दिया और उसको सीधा पॉजिटिव नेगेटिव के साथ अटैच कर दिया प्लेट के। अब यहाँ पे एक ए एन टी लिखा हुआ था, मतलब एंटीना, तो उसके साथ भी एक वायर लगा दिया जिससे कि ये काफ़ी ज़्यादा दूर से वर्क करे। और एक इस तरीके का एंटीना बना लिया। आप सिंपली तार के टुकड़े का भी यूज़ यहाँ पे कर सकते हो, लेकिन मैंने इस तरीके का एंटीना बना लिया। तो अब देखो यार, मैंने इसके ऊपर रेड पेंट किया था, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो आप भी इस तरीके से पेंट कर सकते हो, ना कर सकते हो, ये आपकी मर्जी है। तो ये सब कुछ मैं इसके अंदर फिट कर देता हूँ, बैटरी को भी यहाँ पे चिपका लेता हूँ और उसके बाद आपको दिखाता हूँ।
तो देखो मैंने यहाँ पे बैटरी को फिट किया और ये इंडिकेटर एलईडी, Switch, सॉकेट वगैरह, बैटरी सब कुछ इसके अंदर लगा दिया और एंटीना को इस साइड में लगा दिया। तो अब जैसे ही इस Switch को हम पुश करेंगे तो हमारा ये सर्किट रेडी हो जाएगा वर्क करने के लिए। और यहाँ पे जो पिन है उसको हमें बनाना है, लेकिन उसके पहले यहाँ पे मैं एक नीचे से इस तरीके के पीवीसी शीट लगा के इसको पैक कर लूँगा। तो अब यहाँ पे मैंने एक इस तरीके की मेल पिन ले ली और इसके साथ कुछ वायर का पीस अटैच कर दिया है। और यहाँ पे एक नाइक्रोम वायर का पीस ले लिया। ये आपको काफ़ी जगह पे मिल जाएगा, पुराना हेयर ड्रायर, इस्त्री हो गया या फिर कुछ भी, आपको पता ही होगा कि नाइक्रोम वायर कहाँ कहाँ मिल जाता है। तो इस तरीके से आपको इस वायर के साथ सिंपली इसको अटैच कर देना है और ये जो पिन है इसको हमें सिंपली सॉकेट के अंदर लगा देना है। और ये जो Switch है हमारा इसको हम अब फिलहाल ऑन कर देते हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पे मैंने इस तरीके का एक प्लेट ले लिया है। तो ये ट्रांसमीटर है जो कि कार का रिमोट होता है उसी में का प्लेट है। तो यहाँ पे मैंने दो बैटरी सीधा सोल्डर कर दिया है क्योंकि जो रिमोट का ऊपर का था वो मैंने फेंक दिया है, तो मेरे पास इतना ही अवेलेबल था। आप जो रिमोट है उसका सीधा यूज कर सकते हो, आपको उसको तोड़ने की ज़रूरत नहीं है। तो अब देखो किसी भी एक Switch को हम दबाएंगे तो यहाँ पे जो नाइक्रोम वायर है वो यहाँ पे रेड हॉट हो जाएगा। तो ये काफ़ी दूर से यहाँ पे वर्क करने वाला है। तो मैं आपको अंधेरे में दिखा देता हूँ। तो देखो यहाँ पे ये जो नाइक्रोम वायर है ये रेड हॉट हो रहा है। तो अगर ये आपको थोड़ा ज़्यादा रेड हॉट करवाना है तो आप जो तार है उसको थोड़ा छोटा यूज़ कीजिएगा, मतलब आप जितना छोटा तार यूज़ करोगे उतना ज़्यादा हीट यहाँ पे ये होगा। तो ये आप देख लो कि किस तरीके का लग रहा है हमारा गैजेट, लग तो काफ़ी बढ़िया रहा है यार, और पेंट भी काफ़ी अच्छा लग रहा है और वर्किंग तो इसका और भी बढ़िया होने वाला है। तो वर्किंग मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। तो देखो आप एक बार इसका लुक देख लो कितना गजब का लग रहा है यार, आपको ये गैजेट काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो इसकी जो पिन थी उसको सिंपली हमें यहाँ पे लगा देना है और इसको यहाँ पे इस तरीके से ज़मीन के ऊपर रख देना है। और ये यहाँ पे हमारा नाइक्रोम वायर है। तो यहाँ पे मैंने इसको थोड़ा छोटा कर दिया है जिससे कि ये और ज़्यादा हीट हो यहाँ पे। और यहाँ पे वायर की लेंथ कुछ इतनी रखी है, तो वायर की लेंथ तो आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो, लेकिन ज़्यादा रखोगे तो थोड़ा जो रेजिस्टेंस है वो बढ़ जाएगा, तो आप वो ख्याल रखना, अगर रेजिस्टेंस बढ़ जाता है तो ये अच्छे से वर्क नहीं करेगा, इसलिए ज़्यादा लंबा वायर भी आपको नहीं रखना है। तो ये वैसे तो सेफ है ही क्योंकि आप रिमोट से काफ़ी ज़्यादा दूर से इसको चला सकते हो। तो इस तरीके के जो पटाखे हैं वो मैं आपको चला के दिखाऊंगा पट, लेकिन यार गाइज कुछ पर्सनल इश्यूज़ की वजह से मैं आपको सीधा पटाखा तो जला के नहीं दिखा सकता यहाँ पे, लेकिन यार ऐसा नहीं कि मैं इसकी आपको टेस्टिंग नहीं दूंगा। तो ये जो पटाखे की बत्ती है उसको मैं आपको जला के दिखा देता हूँ। तो अगर पटाखे की बत्ती जो है वो जलती है तो आप समझ सकते हो कि जो हमारा पटाखा है वो जलेगा ही। आप इससे बम भी फोड़ सकते हो सेफली, काफ़ी दूर से, स्काई शॉट, रॉकेट कुछ भी लगा सकते हो। तो बस हम जैसे ही यहाँ पे Switch प्रेस किया रिमोट का, तो ये जो है हमारा बत्ती जल गया। मतलब पटाखा अगर होता तो पटाखा भी यहाँ पे फूट ही जाता। तो अब मैंने उन पटाखों की जो दारू है, बारूद है, उसको पेपर के ऊपर डाल दिया है और उसके अंदर एक फ्यूज़ लगा दिया है जो कि पटाखे का ही फ्यूज़ है। तो चलो देखते हैं कि ये जलता है या नहीं। तो शायद यार मुझे लगता है कि ये जो बत्ती है ये जला नहीं पाएगी इसको, लेकिन देखते हैं।
तो देखो हमारा जो बत्ती है वो उड़ गया, मैंने कहा था ना आपको, लेकिन बारूद ने आग नहीं पकड़ा क्योंकि जो बत्ती है वो भाग गया जल के। तो हमारा जो बॉम्ब लॉन्चर है वो काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है, आपने वीडियो के अंदर देख ही लिया। तो गाइज अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो, चैनल पे नहीं तो शेयर कर, सब्सक्राइब कर दो और दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइज।